हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियोस में हम बात करेंगे Class 8 का मॉडल सेट 2 के बारे में, जो कि आपके मार्च एक के जो मंथली असेसमेंट होता है उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट होगा और आपका जो Final exam होने वाला है 2021-22 में उसके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यानी कि हम लोग जो मॉडल सेट का चल रहा है मार्च का, उसका हम लोगों ने सेट 1 भी पूरी तरह कंप्लीट कर लिया था। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप लोग सेट 1 को भी जरूर देखें। और ये इसका सेट 2 है, ये सभी एक प्रैक्टिस सेट है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक समूह है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा अगली वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Whatsapp group का लिंक मिल जाएगा। यदि आप हमारे Whatsapp group के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप हमारे Whatsapp group के साथ जुड़ सकते हैं और Telegram चैनल का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसे ज्वाइन जरूर करें। बढ़ते हैं अपने सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल जो है वो हिंदी से लिया गया है, यानी आज के सेट में हम लोग हिंदी को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोगों ने कुछ ऑब्जेक्टिव सवाल लिए हैं और कुछ पोएम्स के जो डिफिनेशन होते हैं जो कि बार बार आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है उसको भी हम लोगों ने शामिल किया है। तो बने रहिएगा हमारे वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। देखिए सबसे पहला सवाल, पहले सवाल में आपसे पूछा जा रहा है अधरी का अर्थ क्या होगा। अधरी का अर्थ क्या होगा? आपके पास ऑप्शंस है अर्पण, धन, आधा, ठीक है, या फिर धान। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, अर्पण। क्या है? अर्पण। अर्पण इसका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, भारत एक है। आपके ऑप्शंस हैं प्राकृतिक की क्रीड़ांगन, दीपों का देश, खेलों का आंगन, पर्वतों का देश। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number A. Option number A बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, प्रकृति की क्रीड़ांगन। अब आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा कि बूढ़ी पृथ्वी का दुख कविता का पूरा सार, यानी उसका आपको पूरा सारांश बनाना है या नहीं तो अथवा अर्थ उसका स्पष्ट करना है, ठीक है। कविता कौन सा है? बूढ़ी पृथ्वी का दुख, ठीक है। अब आते हैं इसके आंसर की ओर, और इसके आंसर को बिल्कुल बढ़िया से आप समझिएगा और आराम से इसे नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर एक एग्जाम में इस तरह के सवाल को देखा जा रहा है कि आपको पोएम का कुछ लाइनिंग दे दिया जाता है और उसका अर्थ आपसे पूछ लिया जाता है। तो उस दृष्टि से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो बने रहिएगा और इसे आराम से आप नोट करते जाइएगा। देखिए पाठ का जो पहला कविता का जो पंक्ति आएगा, क्या तुमने कभी सुना है सपने में चमकती कुल्हाड़ियों के भय से पेड़ों की चित्कार, है ना। क्या तुमने कभी सुना है सपनों में चमकती कुल्हाड़ियों के भय से पेड़ों की चित्कार, कुल्हाड़ियों के वार सहते किसी पेड़ की हिलती टहनियों में दिखाई पड़े हैं तुम्हें, बचाव के लिए पुकारते हजारों हजार हाथ, ठीक है, यानी कि पेड़ों के बारे में कहा जा रहा था, जब पेड़ों को कोई जो है बेदर्दी से काटा जाता है तो उसके बारे में ये कविता कह रही है। क्या होती है तुम्हारे भीतर धमस, कटकर गिरता है जब कोई पेड़ धरती पर, यानी तुम्हारे अंदर कुछ होता है या नहीं होता है जब कोई पेड़ को काट देता है और वो नीचे धरती पर गिरता है तो। ठीक है, अब इसका अर्थ को देख लीजिए, इसका अर्थ आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके अर्थ में आपको लिखना है कि प्रस्तुत पंक्ति हमारे हिंदी की पाठ्य पुस्तक भाषा मंजरी के संलग्न कविता बूढ़ी पृथ्वी का दुख से उद्धृत की गई है, जिसकी रचना की कवित्री निर्मल पुतल ने की है। ठीक है, तो ये तो हो गया इसका प्रसंग। अब इसकी अगर हम व्याख्या की बात करें तो अगर आप ये भूल भी जाते हैं तो आपको सिर्फ लिखना है फर्स्ट लाइन में कि प्रस्तुत कविता का जो कवि है, कवित्री है, वो कौन है, निर्मला पुतुल, बस इतना लिख दिए। अब आपको लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री ने वृक्षों की अंधाधुंध कटाई से मनुष्य को द्रवित करने का प्रयास किया है, यानी वृक्षों को जो अंधाधुंध कटाई चल रही है उसे मनुष्य को समझाने का प्रयास किया है। कवित्रियों ने मानव, मानव मात्र से प्रश्न करती है कि क्या कभी तुमने चमकती कुल्हाड़ियों से कटने के भय से पेड़ों को चित्कार करते सुना है, यानी चिल्लाते हुए सुना है। जब पेड़ पर कुल्हाड़ी के वार किया जाता है तब पेड़ हिलती टहनियाँ हजारों हाथों की तरह अपने बचाव के लिए पुकारते हैं। यानी कि जब हाँ पेड़ों पर जब देखिएगा जब प्रहार करेगा तो उसकी छोटी-छोटी टहनी जो है वो हिलने लगती है और वो ऐसा लगता है कि हजारों हाथ है जो बचाने के लिए मतलब कि प्रयास करती है ना। हजारों हाथों को अपने बचाव के लिए पुकारते हैं। और क्या ये होता है जब तुम्हारे अंतर मन में जब कोई पेड़ कट कर धरती पर गिरता है, पेड़ का मानवीकरण करते हुए कवित्री ने मनुष्य को पर्यावरण के प्रति संवेदन संवेदित करने का प्रयास किया है। ठीक है, इसे आप लिख लेंगे। इसे लिखने के बाद आपको ज़्यादा कुछ है रटना नहीं है। आप सोच रहे होंगे इतना बड़ा बड़ा आंसर रटना रटना पड़ेगा, रटना नहीं है, उसको सिर्फ दो बार चार बार आपको पढ़ लेना है और उसी को अपने हैंडराइटिंग में अपने सोच से अपने सोच बूझ से आपको वहाँ पर बना बना कर लिखना है। ठीक है, अब देखिए इस कविता का जो सबसे इम्पोर्टेंट जो पंक्ति है वो क्वेश्चन नंबर टू मतलब पैराग्राफ टू है इसका, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप करके ही जाइएगा, ठीक है ना। तो सुना है कभी रात के सन्नाटे में अंधेरे से मुंह ढांप किस कदर रोती है नदियाँ, इस घाट अपने कपड़े और मवेशियाँ धोते, सोचा है कभी कि उस घाट पी रहा होगा कोई प्यासा पानी, या कोई स्त्री चढ़ा रही होगी किसी देवता को अधरी। ठीक है, अब आते हैं इसके व्याख्या में। देखिए इसके बारे में आपको कहा गया है कि प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से कवित्री निर्मला पुतुल ने नदियों में फैल रहे प्रदूषण को चिंता व्यक्त की है। यानी नदियों में जो प्रदूषण फैला जा रहा है उसी में चिंता व्यक्त की है। वह मनुष्य से पूछती है कि क्या तुमने रात के सन्नाटे में मुंह ढककर रोती हुई नदियों की आवाज़ सुनी है? नदी के घाट पर कपड़े धोते अथवा मवेशी धोते हुए कभी सोचा है कि कोई प्यासा वही गंदा पानी जल पी रहा होगा अथवा देवताओं को अधर्य के रूप में कोई स्त्री गंदा पानी अथवा प्रदूषित जल चढ़ा रही होगी। यानी वो मनुष्य कवित्री क्या कर रही है, मनुष्य को समझाने का प्रयास कर रही है कि क्या तुमने कभी सोचा है कि तुम जो है धोबी घाट बना करके गंदे कपड़े वहाँ पे धोते हो और यही नदियाँ का पानी कोई मनुष्य पी रहा होगा। तुम भैंसों को धोते हो, वही पानी कोई मनुष्य पी रहा होगा, या कोई स्त्री होगी जो उसी पानी को ले करके देवता को चढ़ा रही होगी। तो ये सब जो है कवि जो है वो कहना चाह रहा है मनुष्य से, है ना। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा ध्यानपूर्वक आप लोग पढ़ लेंगे। तीसरा पॉइंट भी इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। कभी महसूस किया है कि किस कदर दहलता है मौन समाधि लिए बैठा पहाड़ का सीना, विस्फोट से टूटकर जब छिटकता दूर कोई पत्थर, सुनाई पड़ा है कभी भरी दोपहरिया में हथौड़े से चोट से, हथौड़े के चोट से टूट कर बिखरते पत्थरों की चीख, है ना। तो क्या होता है, ये सब किसके बारे में कहा जा रहा है, आप थोड़ा सा इमेजिन कीजिएगा तो ये सब पत्थर के जो कारोबार हो रहे हैं पहाड़ों पे, उसको विस्फोट करके उड़ाया जाता है, फिर उसे हथौड़ियों से तोड़ा जाता है, इसके बारे में कहा जा रहा है, ठीक है। तो चलिए एक बार आप इसे पढ़ लेंगे अच्छे से, दो तीन बार जहाँ पढ़ लेंगे तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसे बना बना कर आप वहाँ पर लिखना है, ठीक है। प्रस्तुत पंक्ति में कवित्री ने टूटते हुए पहाड़ों के प्रति अपनी चिंता व्यक्त की है। वो मनुष्य को अनुभव करने का आह्वान करती है कि मौन समाधि लिए बैठा हुआ पहाड़, यानी चुपचाप बैठा हुआ पहाड़ का सीना किस तरह दहल उठता है जब विस्फोट से कोई पत्थर दूर जाकर छिटकता है, है ना। देखिए पहाड़ कुछ कहता है, कुछ बोलता है, कुछ नहीं करता है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता, वो तो चुपचाप खड़ा है, लेकिन क्या करता है मनुष्य, उसके अंदर बॉम्ब लगा करके उसे उड़ा देता है। अब क्या होता है, वही बात को यहाँ पे, उसी दर्द को यहाँ पर कवित्री जो है वहाँ पे बता रही है। दोपहर में कभी तुमने हथौड़े की चोट से बिखरते हुए पत्थर की चीख सुनी है? यानी दोपहर के वक्त क्या होता है, उसको लोग पत्थर मार मार के तोड़ते हैं। वास्तव में इन पंक्तियों के माध्यम से प्रकृति के सौंदर्य को समाप्त करते हुए मानव कृत्य की भर्त्सना की गई है, ठीक है। यानी अगर आप अपने लैंग्वेज में अगर कहे जाएंगे कि तो वास्तव में इन पंक्तियों के माध्यम से प्रकृति के सौंदर्य को समाप्त करने का प्रयास किया गया है, जिसे कवित्री हम लोगों के समक्ष रख रही है, ठीक है। अगला देखिए चौथा, चौथा में आपको क्या करना है, चौथा में है कि खून की उल्टियाँ करते देखा है कभी हवा को, खून की उल्टियाँ करते देखा है कभी हवा को, अपने घर के पिछवाड़े थोड़ा सा वक्त चुरा कर बता बतियाया है कभी, कभी शिकायत ना करने वाली गुमसुम बूढ़ी पृथ्वी से उसका दुख अगर नहीं तो क्षमा करना, मुझे तुम्हारे आदमी होने पर संदेह है। ये वाला इम्पोर्टेंट लाइन्स है और इसको भी आप लोग अच्छे से करके जाएंगे। चलिए इसके सारांश को देख लेते हैं। तो प्रस्तुत पंक्ति में कवित्री द्वारा कवि बूढ़ी पृथ्वी के दुख को रेखांकित करने का प्रयास करती है। कवित्री का कहना है कि प्रदूषण के कारण वायु भी स्वास्थ्यवर्धक नहीं रह गई है। मनुष्य की मनुष्यता पर संदेह करते हुए कवित्री पूछती है, तो इसी प्रकार से जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि बूढ़ी पृथ्वी के दुख को कभी जानने का प्रयास हम लोगों ने नहीं किया है। यदि यदि नहीं तो मनुष्य को विवेकशील समझदार नहीं कहा जा सकता। तात्पर्य यह है कि हमने पृथ्वी के पर्यावरण, उसकी सुंदरता का ख्याल अवश्य रखना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से जो है आप लोग जो है इस कविता के जो जो भी व्याख्या है इसको आप लोग पढ़ेंगे। सिर्फ इसी कविता को नहीं, जितने भी कविता है सबके व्याख्या को आप लोगों को बढ़िया से पढ़कर जाना है। ठीक है, क्योंकि हर एक मॉडल सेट में आप लोगों ने देखा होगा जो भी monthly assessment आप लोगों के लिए तैयार हुआ है, चाहे किसी भी महीना का आप देख लीजिए, जब से आप लोगों का monthly assessment चल रहा है तो आपने देखा होगा किसी न किसी कविता का पंक्ति दे दिया जा रहा है और उसका व्याख्या करने के लिए आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, इसलिए कविता का जो व्याख्या आपको हमेशा पढ़कर जाना है। ठीक है, अगर आप लोगों के पास नहीं है तो हम कोशिश करेंगे कि हर एक मॉडल सेट में आप लोगों को वो उपलब्ध कराया जाए। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। आज का क्लास बिल्कुल पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा। साथ ही साथ एक बार फिर से कहते हैं कि Whatsapp group का लिंक आपको दे दिया गया है आपके Class 8 का, तो उसे ज्वाइन कर लीजिए। काफ़ी सारे बच्चों ने ज्वाइन किया और इसका लाभ उठा रहे हैं, तो आप भी जाइए वहाँ ज्वाइन कीजिए और इसका लाभ उठाइए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.